जवेद मोटर्ज यह आप नंबर चेक कर लें जी यह आज हम हुंडा सिविक 2017 का रिव्यू करेंगे ठीक है यह हमारे नुमान भाई है इनका शोरूम है इनके साथ आज हम बातचीप करेंगे जी वाले इसलाम नुमान भाई क्या आला ठीक है अच्छा आज हमें कौन सी गाड़ी दिखा रहे हैं वे रहे हैं इसके लावा टोटल जैनियन है शावर तक नहीं है यानि कोई एक्सिदेंट नहीं है बिलकुल जैनियन जैनियन तो फिर इसका रिव्यू जिए देखें सबसे पहले बाहर से चकर आए रिव्यू रिव्यू इसकी इसकी लाइट से लाइट से था रहा डेल भी वह यानि नाट इवन इसका बंपर है जाए देखें जी इसके लाइट है क्लोज व्यूज़ आप देख लें देखें इसके ओपर कोई स्क्रेश नहीं है यह हलका सा है तर टचिंग हो जाती है वाकि यह बिल्बूल जैनियन गाड़ी है नुमान बाई की बकॉल कि यह इसकी कोई मतलब है कि जैनियन है बलकुल य पर की कंडिशन है इसके बंपर की कंडिशन है देनमान भाई टाइर बिलकुल नियू टाइर है जी बिलकुल सही बाद है यह देख़ें इसको मैं साय ह्ट कर दो आप तको आध यह इसकी बॉडी की कंडिशन देख लेंगे जी नुमान भाई बाडी तो बिलकुल नीव है, इसका यह फेंडर और यह दुरवादा तूटल जानी है जानी कि इस तरह कोई भी बन्दा नहीं बताता सिर्फ यह कहते हैं कि यह बिलकुल उन्टाच है लेकिन नुमान भाई हमें बता रहे हैं कि यह इधर से लगी थी और इसको यहां से स्प्रेय किया है माशालला बहुत अच्छी बात है देखें जी आप समझ रहे होंगे बात को के इमानदारी है सब्सक्राइच को कवर करने के लिए इसके उपर स्प्रे की है । बाकिया बागी आप आप दिते लाइट है यह देखें जी यह पहले तायर देख लें इसका यूज नियू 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 पड़ी है इसका गता शता हर चीज जीरो मेटर के बराबर है यह देखें यह हम ट्रंक बंद करेंगे ताके इसका पूरा व्यू लोगों को आए और पास से दिखाएंगे यह देखें इसके बंपर की कंडिशन है पिछले की बिल्कुल साफ सुथरा कोई स्क्रैज नहीं है इसके ओपर और यह देखें जवेद मोटर्स का स्टिकर लगा है ठीक है यह नुमान भाई का अपना शोरूम है उसका स्टीकर लगा और यह है इसकी ड्राइविंग साइड का रव्यू देख लेजी बिल्कुल साफ सुत्री है यह देखें टायर अलाय रेम लगे हैं इसके अंदर यह इसके गोले जो है वह बिल्कुल जैनी है नहीं है यह पर लगे हैं यह बाद में उकरवाई रहा है ठीक है लेकिन यह बहुत अच्छे लग रहे हैं यह इसकी बाटी की कंडिशन है यह देख लेए यह नीचे भी खुद ही लगा है यह बाद में बाद में चेक कराएंगे पहले हम रिव्यू कर आदें इसकी बाटी का यह टायर बिल्कुल नीटन क्लीन है अच्छा जी अब हम इसका चेक करेंगे ऐंचन रूम है इंजन रूम जो है वह बाटी खोलेंगे भाई है और श् marketing होता प्रेंड यह ताप होगत ही साथ हों ठीक है निटन है वह तक सहुंडहां एम अक्सांदा में उसका होता है यह साही है कुपा यह बैर्टी कुपा यह बैर्टी इसकी कंडिशन बिल्लकुल जीरो मिटर यह देख सकते हैं आप उन्डा का मसला जो है वह इसके अंदर माशाला भी उसका कोई नाम निशान ही नहीं नहीं है तो इसकी सीले करें बेलकल जैनियन सीलें म्य जी लेगि यह इंजन की कंडिशन है यह आप देख सकते हैं यह पीछे वाला इसका भैड देखें अ यह देखें आज क přेंदे हैं नहें आट गार को चेक करना हो तो उसके तवे चेक किए जाह कैई कijk तो यह इसके तब भी मैं चparty कंडिशन बता चले की के देख सकते हैं आप बिलू कुल गिसे नही नहीं +, Nee अब आप अंदर से दिखाएंगा इसमानओ मुद्ध कैट्यis यह माशालला आपने रूम देखा जी बिल्कुल साफ शतरा रूम है जिस बंदे ने भी इस गाड़ी के मतलिक पूछना हो हमसे राब्ता करें और इंशालला हम जो है ना वो उसको पूरा रिव्यू देगें यह देखें जी इसका अगर आप स्पीडो मेंटर के बात करें तो वो अलेक्ट्रोनिक है सारा जी 76 371 किलोमेटर इसकी यह तोड़ा सेक्सलिटर देना यह देखें जी इसका आरपीयम है यह चेक करें जी गाड़ी का रूम देखें जरा माशालला चेक करें और यह इसकी इसका है सं रूफ और बिल्कुल नीट अड क्लीन इसकी छते इसकी सी बैडर की सीटे यह एं यह देखें जानियन लेदर की सीटे है इसका स्टेरिंग की कंडिशन देख लें आप यह बटन वाली स्टाटिक है क्रूस्टार्य क्रूस्ट्रोंइक गयर जो है वह आटोमेटिक ट्रांस्मिशन यह जेखिए चेक करें तरह इस गाड़ी को मार्शाला इसकी सीले यह देखे बिल्लकुल जीरो गड़ी है पिछे बाले दरवाजे को चेक कर लें पिछे बाले रूम को भी चेक कर लें यह देखे यह देखे चेक कर सकते हैं बिल्लकुल इसके अंदर इसके ओपर तो एक स्क्रेश तक नहीं आया है यह दर्वाजे की सीले जाकरें जो देखें जी अंदर से इसकी सीटें और इसका पीछे वाला गत्ता और इसकी च्छत च्छत तो बिल्कुल नहीं हुआ है हर चीज इस गाड़ी की नहीं हुआ जी मैट्स में है इसके अंदर ठीक है और इसी तरह इसका पिछले अमने डिगी अभी दिखा दी है अच्छा नमान भाई जाब इसकी इसका माडल पुछेंगे और इसकी प्राइज पुछेंगे ठीक है ठीक है ठीक है तो भाई इसकी प्राइज क्या है तो भाई इसकी प्राइज क्या है 33.5 साड़े 33 लाकी और डिमांड इसकी कर रहे हैं भाई और जब कोई अंदर सपार्ट आएगा तो जाहरी बात है इसको थोड़ा बहुत पंसेशन इंशाला जूरूर करेंगे और जिस बंदे ने भी इसको लेना हो वो मेरे से इन बॉक्स में राप्ता करें इंशाला मैं आपको नमांड बाई से कॉंटेक्ट भी करवाऊंगा और इनका नमबर भी दो में दो इनका इन बाई फंट से तो करें और जो तो ट् explosion को खोर्ते ह् वाँ राप्ते हैं